जय हिंद फ्रेंड्स, इस Wednesday 12 July 2023 let's get start thehindu editorial analysis. यहाँ पे मैं कवर करता हूँ डेली करंट अफेयर्स। यहाँ पे बता दूँ सारी चीज़ें आपको कंपाइल करके एक जगह पे प्राप्त हो जाती है, जिससे अगर आप civil services exams की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है। आपको बता दें यहाँ पे टेलीग्राम का चैनल है और Telegram channel पे मैं सारा पीडीएफ आराम से यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। अगर आप इसके इच्छुक हैं पीडीएफ के तो आप जा करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं हर बार की तरह UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। तो यहाँ पे देखेंगे 2022 में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछा गया है जो जी ट्वेंटी कॉमन फ्रेमवर्क को यहाँ पे उससे रिलेट करके क्वेश्चन रख रहा है। तो with reference to the G twenty common framework, आपके देश में जी ट्वेंटी मीटिंग अभी होने वाली है, तो इसको ये इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर एक बार गो थ्रू हो जाइएगा। तो कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट को देखने के लिए यहाँ पे बोल रहा है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछ रहा है। तो कह रहा है यह एक इनिशिएटिव है endorse by G twenty together with Paris Club. दूसरा क्या बोल रहा है, it is an initiative to support low income countries with unsustainable डेप्ट। कौन सा सही है, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, पहले में वन दिया, दूसरे में टू, तीसरे में दोनों और चौथे में कोई भी नहीं बोला हुआ है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। दूसरा जो कह रहा है questions, consider the following statement. पहले में क्या दे रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया क्लासीफाई करता है मिनिस्टर इनटू फोर रैंक, जैसे कि कैबिनेट मिनिस्टर हो गए, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हो गए और इंडिपेंडेंट चार्ज के साथ वाले, और मिनिस्टर ऑफ स्टेट और डेप्यूटी मिनिस्टर। तो ये चार रैंक कॉन्स्टिट्यूशंस यहाँ पे बोल रहा है, ये क्लासीफाई कर रहा है। दूसरा जो स्टेटमेंट दे रहा है, total number of ministers in the union government including the prime minister shall not exceed 15% of the total number of the member in Lok Sabha. तो 15% से ज़्यादा लोकसभा में यहाँ पे कैबिनेट में नहीं रख सकते, ऐसा बात बोला जा रहा है। कौन सा सही है, पहले में वन, दूसरे में टू, तीसरे में दोनों, चौथे में कोई भी नहीं। इसका आंसर आप कमेंट सेक्शंस में दे सकते हैं। आपको बता दें इसका एक्सप्लेनेशंस मैं अच्छे से आपको दूंगा, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, सारा एक्सप्लेनेशन आपको दे दी जाती है। लेकिन आपको एक बार ये क्वेश्चंस रिवीजन करा के मैं नेक्स्ट डे ये प्रोवाइड करता हूं, तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपसे टैकल हो रही है तो यहाँ पे करिए और अटेम्प्ट करिए, बिल्कुल भी टैकल होगी, ऐसा कोई भी चीज़ें नहीं है। आशा करते हैं जो भी सिविल सर्विसेज एस्पायरेंट होंगे इसको टैकल कर रहे होंगे। चलिए यहाँ पे बढ़ते हैं। हर बार की तरह ग्लॉसरी जो एक बार मैं दे रहा हूं, ये कई लोगों के डिमांड पे ग्लॉसरी आ रही है, तो ग्लॉसरी को देखेंगे। एक पहला इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे कम से कम आपको एक दिन में दस ऐसे वर्ड मीनिंग है जो याद करने होंगे, जिस जो आपके वर्ड पावर को बूस्टअप करेगा। तो प्रीसिपाइस यहाँ पे है, उसका क्या मतलब होता है? ऐसी जो खड़ी चट्टानें होती हैं, क्लिफ होती हैं, तो इसका सिनोनिम्स यहाँ पे दिया हुआ है। तो बहुत सारे वर्ड्स हो जाते हैं एक बार में आपको याद करने के लिए। मिनिमम 10 वर्ड याद करेंगे तो भी बहुत ज़्यादा आपके लिए हो जाएगा। 365 दिन होते होते बहुत ज़्यादा वर्ड्स हो जाएँगे, तो आपकी जो ग्लोसरी पावर होगी बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है? Cliff face, steep cliff, rock face, sheer drop, cliff, crag, bluff, height, escarpment, scarp और एस्कार्प, ये जो चीजें हैं सिनोनिम्स हैं किसके? प्रीसिपाइस के। दूसरा जो वर्ड निकल के आ रहा है आज बियरिंग, इसका क्या मतलब होता है? तो ऐसा विचाराधीन करना जिस विषय से संबंध हो, यानी सीधे सीधे कह सकते हैं क्या संबंध है, रिलेशन, ऐसी बातें बोली जा रही हैं। तो इसका क्या सिनोनिम्स है, इसका पर्यायवाची अगर बात करी जाए तो relevance, relevancy, significance, pertinence, connection, relation, aptness, appositeness, germaneness, importance, import और एप्लीकेशन। तो ये चीजें हो गई। तो तीसरा क्या है जो वर्ड है रिकॉनिंग, इसका क्या मतलब होता है? एक अनुमान लगाना, कैलकुलेशन करना। हिंदी इसकी मैं दे देता हूं। अब इसका अगर सिनोनिम्स बताया जाए तो इसका क्या होता है? तो कैलकुलेशन, एस्टिमेशन, कंप्यूटेशन और वर्किंग आउट या समेशंस, ये इसके सिनोनिम्स आपको दे दिए गए हैं। अब आगे बढ़ते हैं, हर बार की तरह pibnews को जल्दी से यहाँ पे देखेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो pibnews को हम यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पे बात करी जा रही है नरेंद्र मोदी की, तो यहाँ पे क्यों बात करी जा रही है? तो ये इस ओकेजन पे जो केर पूजा होती है, क्वेश्चन पूछ सकता है कहाँ पर होती है, तो ये त्रिपुरा में होती है। ये जो पूजा है इस ओकेजन पे यहाँ पे बधाई देते हुए नजर आ रहे हैं। तो क्वेश्चन आए केर पूजा कहाँ होती है? त्रिपुरा में होती है, याद रखिएगा। चौंतीसवां इंटरनेशनल बायोलॉजी ओलंपियाड कहाँ पे हुआ है? तो याद रखिएगा यूएई में हुआ है और इंडिया इसको टॉप किया है गोल्ड मेडल के साथ। 3 से 11 जुलाई के बीच में ये चीज़ें ऑर्गेनाइज की गई थी और यूएई में। इसकी कैपिटल क्या है कमेंट सेक्शंस में जरूर लिखें। सेवंथ एडिशंस का जी मैक्स एक्सरसाइज, जापान और इंडिया के बीच में जो एक्सरसाइज होता है इसको जी मैक्स एक्सरसाइज बोला जाता है। बे ऑफ बंगाल में ये चीज़ें कंक्लूड करी गई, समापन करी गई। दूसरी जो है यहाँ पे ministry of women and child development, यहाँ पे निर्भया जो फंड है वह फंड पॉक्सो की विक्टिम यानी prevention of children from sexual offence act, इसके अंतर्गत जो चीज़ें विक्टिम आएँगी, लोग जो भी यहाँ पे आएँगे विक्टिम, उनको यहाँ पे हेल्प प्रोवाइड करी जाएगी इसी फंड के द्वारा।
दूसरी बातें क्या बोली जा रही हैं यहाँ पे, D A R P G, ये क्या है? तो department of administrative reform and public grievances, ये रिलीज की है सेंट्रलाइज्ड पब्लिक ग्रीवेंसेस रिड्रेसल और मॉनिटरिंग सिस्टम। तो जिस प्रकार की भी कंप्लेन होंगी इसको मॉनिटर करने के लिए सिस्टम लाया गया है सीपी ग्राम। याद रखिएगा D A R P G या लॉन्च की है यहाँ पे तो सीपी ग्राम, और मंथली रिपोर्ट यहाँ पे स्टेट के द्वारा ये चीजें लॉन्च करी है। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस यहाँ से बन जाएगा। तो आपको पता नहीं होगा सीपी ग्राम क्या है तो आप कैसे डील करेंगे। दूसरा जो न्यूज और फैक्ट्स अगर निकल के आ रही है तो सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे ट्यूसडे को क्या करा है, तो ईडी जो है, ईडी, ईडी क्या होते हैं, इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट, इनका अलग रोल होता है कि करप्शंस को कैसे कम करा जाए, डोमेस्टिकली ये कार्य करते हैं। तो इन्फोर्समेंट जो डायरेक्टर हैं आपके संजय कुमार जी मिश्रा, इनको चार महीने पहले ही क्विट करने के लिए आदेश दे दिया है। तो सुप्रीम कोर्ट आदेश दे दिया है, क्यों दिया है आपको बता दें, जो रूलिंग गवर्नमेंट है करेंटली यूनियन में, वो इनके टेनियर को एक्सटेंस पे एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन करे जा रहे थे, बढ़ाए जा रहे थे, जिसके कारण यहाँ पे तीन महीने पहले ही लगभग इनको नवंबर में इनका, अ, रिटायरमेंट होने वाला था, लेकिन इनको पहले ही यहाँ पे रिटायरमेंट के लिए सुप्रीम कोर्ट आदेश दे दिया। तो ये चीजें हैं जो आपको यहाँ पर मैं बता रहा हूं। तो ये क्या है, डायरेक्टर किसके हैं, तो ये ईडी जो है इन्फोर्समेंट डायरेक्टर यहाँ पे हैं संजय कुमार जी हैं। तो यहाँ पे ये सारी चीजें निकल के आ रही हैं। सीबीआई और ईडी चीफ एक फिक्स टेन्योर टू ईयर की यहाँ पे करी गई है, जिसके कारण यहाँ पे जो अमेंडमेंट लाया गया था, अमेंडमेंट से क्या चीजें करी गई थी कि इनको तीन साल तक इनके एक्सटेंशन को बढ़ाया जा सकता है और तीन साल में ये इसके बाद एक्सटेंशन नहीं होगी। तो ये धीरे-धीरे करा के पांचवा साल तक एक्सटेंशन इसी प्रकार से ये पाते चले गए। अभी इनको ये अमेंडमेंट में सुप्रीम कोर्ट क्या बोला है, तो अमेंडमेंट जो है आपका सेंट्रल विजिलेंस कमीशन एक्ट ये बरकरार रहेगा, इसमें हम कोई चेंजेस नहीं करते हैं, लेकिन जो एक्सटेंशन आप कर रहे हैं वो सही तरीके से कानून को फॉलो करके नहीं हो रहा है, इसलिए यहाँ पे इनको हटाने का आदेश दे दिया। दूसरा क्या चीजें हैं जो निकल के आई हैं, constitutional bench of supreme court यहाँ पे क्या फ्रेश एफिड जो सबमिट किया गया था यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, अ, यहाँ पे the submitted by the union government कि जो सम, जम्मू कश्मीर है वो unprecedented era of peace progress prosperity को यहाँ पे रिजेंबल कर रहा है। तो ये चीज़ें बोली गई हैं और यहाँ पे आर्टिकल 370 जब से हटा तब से ये सारी चीज़ें यहाँ पे पीस प्रोसेस प्रॉस्पेरिटी चल रही है। कहाँ पे? जम्मू एंड कश्मीर में। ये मैंने बोल रहा हूँ, ये न्यूज़ निकल के आई है जो यहाँ पे रिपोर्ट आपको बताई जा रही है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या हैं, यहाँ पे जो ईडी आ गए हैं इसकी बैकग्राउंड की डिटेलिंग को हम जल्दी से देखेंगे और समझेंगे, क्योंकि ईडी से क्वेश्चंस तो यहाँ पे बनने की संभावना है, क्योंकि ईडी का प्रयोग ज़्यादा होने लगा है आजकल। तो यहाँ पे क्या है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टर, ये क्या है, तो डोमेस्टिक लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है। यहाँ पे आपके राष्ट्र के अंदर ही डोमेस्टिकली कार्य करती है। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस एजेंसी है, याद रखिएगा। और रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए कि ये जो इकोनॉमिक लॉ है और जो क्राइम है इकोनॉमिक उसको यहाँ पे रोके, उसके लिए ये चीज़ें बनाई गई थी। ये किसके अंडर में आता है, तो डायरेक्टली ये मिनिस्ट्री ऑफ फिनांस के अंतर्गत आता है। क्वेश्चंस पूछ सकता है, याद रखिएगा। और डिपार्टमेंट ऑफ रिवेन्यू के अंतर्गत आता है। तो मिनिस्ट्री के अंदर जो डिपार्टमेंट ऑफ रिवेन्यू है उसके अंतर्गत ये आता है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टर फोकस करता है क्या, इन्वेस्टिगेशन पे और प्रोसिक्यूटिंग केसेस पे कैसे चलाया जाए, जो भी मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं उनको लेकर के, फॉरेन एक्सचेंज वायलेशंस जो हो रहे हैं, इकोनॉमिक ऑफेंसेस जो हो रहे हैं, इस प्रकार के क्राइम में ये हाथ डालता है और पकड़ता है। क्या इसका ऑब्जेक्टिव है, तो किस प्रकार से जो ब्लैक मनी चल रहा है उसको कर्व किया जाए, उसको रोका जाए। अगर प्राइम ऑब्जेक्टिव की बात करी जाए यहाँ पे, तो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट यहाँ पे क्या करता है, दो की एक्ट्स हैं, यहाँ पे क्या है, दो की एक्ट्स हैं, इन एक्ट को बेस बना के कार्य करता है। तो जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यहाँ पे फेमा एक्ट लाई थी 1999 में, ये क्या है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। और दूसरा क्या है, prevention of money laundering act, ये 2002 में आया था। क्वेश्चन यहाँ पे एक्ट से पूछा है, ये फेमा और पीएमएलए कब आए थे, तो याद रखिएगा पीएमएलए 2002 में आया था। दूसरा जो एफईओए है ये 2018 में ये रूलिंग गवर्नमेंट लाई थी, फुजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर, जब देश से नीरव मोदी पैसा लेकर के भग गया था। तो बहुत सारे मोदी माल्या लोग हैं यहाँ पे जो पैसा लेकर के देश से भग गए हैं, अब उनको पकड़ने का प्लान चल रहा है, अभी तक सफल चीज़ें नहीं हो पाई हैं। तो ये चीज़ें हैं। 1956 में इसकी स्थापना करी जाती है फर्स्ट मई को, और जो टेनियर की बात करी जाती है दो साल इसकी टेनियर सीबीसी एक्ट 2003 में जो आई थी इसके अंतर्गत दो साल रखी गई है, लेकिन अमेंडमेंट ला करके इसको तीन साल तक बढ़ाई जा सकती है, जो कि पाँच साल तक इसका टेनियर हो सकता है मैक्सिमम।
ये चीज़ें थी ईडी की बैकग्राउंड डिटेल। आशा करते हैं चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शंस में यहाँ पे लिख सकते हैं। न्यूज और फैक्ट्स की बात करें तो यहाँ पे goods and services tax council की 50वीं मीटिंग यहाँ पे हुई है। तो ये रिड्यूस करेगा क्या, clarified tax rate on some items ranging from uncooked. तो ये टैक्स रेट रिड्यूस करने की यहाँ पे मीटिंग हुई है कि किस प्रकार से कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जिनकी टैक्स में कमियां करी जाएं और कुछ ऐसे हैं टॉयज जिनकी, या फिर सॉरी टॉयज कह रहे हैं अभी गेम्स, तो जो भी गेम्स हैं उनकी जीएसटी को जीएसटी के दायरे में उनको ला करके रख दिया गया। और भी हाईएस्ट जीएसटी 28% लगाने की बातें चल रही हैं। आगे बढ़ते हैं नए एडिटोरियल की तरफ, तो हम देखेंगे यहाँ पे ग्रीन वॉशिंग। ये ग्रीन वॉशिंग क्या है? तो ग्रीन वॉशिंग एक अच्छी एडिटोरियल है, इसको अच्छे से डिटेल बैकग्राउंड के साथ हम लोग कवर करेंगे। तो क्या है green related to the environment, washing क्या है, अपने इन्वायरमेंट को ही खत्म करना। तो इसी की डिटेलिंग को यहाँ पर देखेंगे। बात करी जा रही है फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल 2023 में जो अभी बिल आई हुई है, इसको पास करने के लिए इस मानसून सेशन में ये चीजें चलेंगी। आपको बता दें फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है जो आपके फॉरेस्ट को प्रोटेक्शंस प्रोवाइड करता है। इसी के अंतर्गत सारी चीजें आती हैं जो जंगल में जो भी पेड़ पौधे हैं इनको प्रोटेक्ट करने में मदद मिलती है और एक अधिकार भी तरीके लॉ बनाई जाती है इसके अंदर, तभी जाकर के ये प्रोटेक्शंस सही तरीके से हो पाती हैं। अब यहाँ पे क्या चीजें हैं, तो जो कमेटी बैठाई गई है joint committee of the parliament, जो इसका डिस्कशंस कर रही है ये चीजें, तो यहाँ पे जो रूल और रेगुलेशंस बनेगा, जो लॉ यहाँ पे बनेगा, वो बहुत कॉम्प्लेक्स चैलेंज यहाँ पे निकल के आ रहा है। क्यों निकल के आ रहा है? तो ये कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट पे सही तरीके से ध्यान इस अमेंडमेंट के बाद नहीं रखा जा सकता है। यहाँ पे ऐसी बातें बोली जा रही हैं। इंडस्ट्रियल बात करी जाए, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है, औद्योगिकरण है, और भी ज़्यादा बढ़ती हुई चीज़ें नज़र आएंगी। फॉरेस्ट लैंड को भी कैप्चर करती हुई उस इकोसिस्टम में जाकर के इंडस्ट्रियलाइजेशन करती हुई नज़र आएंगी। तो प्राइवेट फॉरेस्ट बनाने की भी बातें यहाँ पे बोली जा रही हैं कि ये प्राइवेट फॉरेस्ट एरिया है, तो ऐसी चीज़ें बनाने की बातें बोली जा रही हैं। 1980 में ये एक्ट आया था, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980। क्वेश्चन पूछा हुआ है ये एक्ट कब आया था। तो जो लेजिस्लेशन है उसमें लूप होल है, उसमें कमियां हैं, उसमें बहुत सारे एरर हैं, तो इस एरर को हमें देखना होगा, तब जाकर के इसको सही तरीके से इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत है। ओरिजिनली अगर हम बात करें यहाँ पे, तो जो नोटिफाइड फॉरेस्ट है, लैंडमार्क सुप्रीम कोर्ट डिसीजन भी दिया है यहाँ पे, किस केस में, तो तमिलनाडु गोडा वर्मन थिरुमपलाद केस 1996 में ये अपना जजमेंट दिया था। और इस फॉरेस्ट वाले एक्ट के स्कोप को और ब्रॉड किया था और वाइड कर दिया था। कैसे? तो इसका स्कोप इस प्रकार से किया था कि जो प्रोटेक्शंस होगा वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करके उस लॉ में फ्रेम किया था कि इसका जो प्रोटेक्शन है फॉरेस्ट का वो स्ट्रांगली हो और नॉट ऑफिशियली क्लासिफाइड। सो तो यहाँ पे जो बातें बोली जा रही हैं, प्रोटेक्शंस को स्ट्रांग बना दिया गया था, जिसके कारण इसमें कोई भी लूप होल्स नहीं थे। लेकिन अभी अमेंडमेंट क्यों करी जा रही है, यहाँ पे आपको बता दें, अमेंडमेंट करी जा रही है कि प्राइवेट प्लेयर यहाँ पे फॉरेस्ट के रूप में आए, यहाँ पे प्राइवेट फॉरेस्ट भी उनके पास हो। तो अभी तक प्राइवेटाइजेशन इस चीज़ का नहीं होता था, तो अब फॉरेस्ट का भी प्राइवेटाइजेशन होने लगा है। अब देखिए क्या प्रकार, अगर बिल पास होती है तो हो ही जाएगा। तो इंडिया का फॉरेस्ट कवर अगर बात करी जाए तो ये ओनली मार्जिनल इंक्रीज कर रहा है। हमारा जो फॉरेस्ट है वो मार्जिनल इंक्रीज कर रहा है, तो बहुत ही कम, या ऐसे बोले जाए ना के बराबर। तो यहाँ पे जो दो साल में रिपोर्ट आती है फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, वो यही बताती है कि ग्रोथ इन फॉरेस्ट कवर अगर देखा जाए तो ये रुका हुआ है। ऐसा नहीं है कि फॉरेस्ट हमारी बढ़ रही है, क्योंकि फॉरेस्ट तो हम लोग काट रहे हैं, तो फॉरेस्ट काट रहे हैं तो पॉल्यूशन कौन देगा, ग्लोबल वार्मिंग कहाँ होगी। तो जिसके कारण ये जो अभी मानसून का कहर आ रहा है, क्लाइमेट का कहर आ रहा है, क्यों आ रहा है? क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। ग्लोबल वार्मिंग होगी तो क्या आएगा, फ्लैश फ्लड आएगा, फेमाइंस आएगी, ये सब चीज़ें आएंगी ही आएंगी। तो यही चीज़ें चल रही हैं। ट्री कवर की अगर हम बात करें तो बहुत सारे orchard, plantations, village, home state, ये जो भी हैं इसमें थोड़ी सी राइज हुई है। और दूसरी तरफ इंडिया क्लेम कर रहा है कि 24% of its area is under forest and tree cover. तो बताइए 24 ही परसेंट है जो इंडिया के पास फॉरेस्ट और ट्री कवर मिला, मिला लिया जाए तो ये चीज़ें हैं, जबकि हमें 33% टारगेट यहाँ पे हम रखे हैं। तो कमिटेड हैं 33% के और यहाँ पे 24 ही परसेंट पे सिमट के रह गए हैं। तो और बढ़ाने की ज़रूरत है, ना कि प्राइवेटाइजेशन करके कटाने की ज़रूरत है पेड़ को। ये सारी चीज़ें हैं। दूसरी चीज़ें क्या हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड अगर पेड़ कटेंगे तो हम जो कमिटेड हैं 2030 तक इतना चीज़ें करेंगे, 2.5 बिलियन से 3 billion ton of the carbon dioxide हम एब्जॉर्ब कराएंगे। तो यहाँ पे कैसे ये चीज़ें होंगी जो इश्यू निकल के आती हैं। एग्जिस्टिंग जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है अगर उसको हम उठा लें तो यहाँ पे इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री क्या बोल रही है यहाँ पे, तो ये इनसफिशियंट है। अगर बात करी जाए इस तरीके से जो चाल कार्य चल रही है, ये did not intensify private agro forestry और ट्री प्लांटेशन एक्टिविटी। तो जो प्राइवेट प्लांटेशंस करने की बातें बोली जा रही हैं वो किस उद्देश्य से करी जा रही हैं ये तो समय ही बताएगा, लेकिन यहाँ पे क्या बातें बोली जा रही हैं आपको बता दें। यहाँ पे अगर प्राइवेट इंसेंटिवाइज करी जा रही है, यानी प्राइवेट प्लेयर को और प्रमोट करा जा रहा है, आप फॉरेस्ट की तरफ आगे बढ़िए और यहाँ पे गवर्नमेंट उनको अलॉट करेगी प्राइवेट एरिया लैंड की, आपका ये फॉरेस्ट एरिया प्राइवेट है, तो किस प्रकार से वो यूज करेंगे तो प्राइवेट प्लेयर के हाथ में रहेगा। तो यहाँ पे यही सारी चीजें बोली जा रही हैं। 19 से 21 की अगर हम बात देखते हैं तो यहाँ पे 1540 square kilometre of the forest cover बढ़ा है। यहाँ पे यही बस बातें बोली जा रही हैं। दूसरी चीजें, जो नया अमेंडमेंट आया है फॉरेस्ट में, फॉरेस्ट एक्ट में, ये क्या दे रहा है? इंसेंटिव, इंसेंटिव देता हुआ नजर आ रहा है कि ये डिफाइन कर रहा है लिमिट ऑफ 1996 जजमेंट, जो सुप्रीम कोर्ट जो पहले बताया कि प्रोटेक्शंस और पावरफुल प्रोटेक्शंस दिया था फॉरेस्ट एक्ट की हम जब बात करते हैं 1980 वाली। तो ये गोदावर्मन केस जो अभी आपको बताया उस केस की बातें बोली जा रही हैं। लेकिन अभी फॉरेस्ट की अगर बात करें तो यहाँ पे उस फॉरेस्ट को अमेंडमेंट करने की बात बोली जा रही है। फॉरेस्ट लैंड जो है एथोराइज्ड बाय स्टेट, जो इस स्टेट के द्वारा फॉरेस्ट लैंड एथोराइज करी जाती है, ये इस नियम में था। फॉर नॉन फॉरेस्ट्री यूजर 80 से लेकर 96 तक would not invoke provision of such act. तो ऐसी चीजें अब नहीं हो पाएँगी अगर इस प्रकार की चीजें होंगी, यानी स्टेट पे भी वो कहीं ना कहीं बाध्य लगाता हुआ नजर आ रहा है। तो state can no longer classify unclassified forest, तो अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट नहीं कर पाएँगे, जिसके कारण यहाँ पे स्टेट की पावर को भी ब्रीच करती हुई नजर आ रही है। अमेंडमेंट की जो बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, तो ये अलाउ करता है forest land up to 100 kilometre India's border. तो इंडिया का जो बॉर्डर है 100 किलोमीटर के अंतर्गत यहाँ पे ये चीजें आती हैं। दूसरी तरफ बात करी जाए विदाउट सेंट्रल अप्रूवल स्ट्रेटजिक और सिक्योरिटी पर्पज, तो ये सेंट्रल अप्रूवल के बावजूद ही ये चीजें हो सकती हैं। यहाँ पे ऐसी चीजें मेंशन है इस अमेंडमेंट में। अब जो प्राइमरी क्रिटिसिज्म है वो क्या है? Amendment do not really contribute to the regenerative natural forest. तो ये जो अमेंडमेंट है ये डू नॉट कंट्रीब्यूट, ये इस सब चीज को जो रीजनरेटिव ऐसे फॉरेस्ट जो पुनः लगा देते हैं, इस फॉरेस्ट को इससे लेना देना यहाँ पे नहीं है। तो इसमें कंट्रीब्यूशंस की बातें बोली जानी, इसका ऐसा कंट्रीब्यूशंस इसमें नहीं है। तो क्या है यहाँ पे चिंताजनक बातें वो हम देखेंगे। तो पार्लियामेंट्री कमेटी जो बनाई गई है यहाँ पे, तो ये स्टैट्यूटरी प्रिविलेजेस के बाद, यानी इनकी जो प्रिविलेजेस हैं उसके बाद यहाँ पे कोई भी ऐसी चीज़ें ओपिनियन यहाँ पे देती हुए नज़र नहीं आ रही हैं, क्योंकि इसकी जिम्मेदारी होती है पार्लियामेंट्री कमेटी की कि आप कम से कम गवर्नमेंट को इन्फॉर्म करेंगे किसी भी मुद्दे पे अगर कोई चीज़ें गलत हो रही हैं तो। तो जो बात बोली जा रही है कार्बन क्रेडिट क्रेडिट की। ये कार्बन क्रेडिट क्या होता है? तो ये परमिट एक प्रकार से होता है कि आपको अलाउ करता है किसी भी कंट्री और ऑर्गेनाइजेशंस को कि आप कितना प्रोड्यूस कर सकते हैं कार्बन इमिशंस यहाँ पे। तो ये अगर चीज़ें आप मान लीजिए एक टन कार्बन इमिशंस का आपको अलाउंस मिला है, लेकिन आप हाफ टन ही रिलीज करते हैं तो हाफ टन का आपके पास क्रेडिट बचता है, आप दूसरे को सेल आउट भी कर सकते हैं। तो ये कार्बन क्रेडिट एक सर्टिफिकेट होती है जिसके कारण ये ट्रेड भी रिलेटेड होता है। तो कार्बन ट्रेड भी एक टर्म है, ये भी याद रखिएगा, कार्बन क्रेडिट भी एक टर्म है, दोनों टर्म याद रखिएगा। ये सारी चीजें हैं। अब इंपॉर्टेंट आ जाती हैं कुछ एक्ट्स जो हम लोग बैकग्राउंड में देखेंगे नेचर से रिलेटेड। तो इंपॉर्टेंट कंजर्वेशन एक्ट है, सबसे पहला वाटर एक्ट आया 1974 में, prevention and control of pollution. दूसरा वाटर एक्ट आया prevention and control of pollution, ये सेस एक्ट है 1974 में। दोनों 74 में आते हैं, याद रखिएगा, ये सेस एक्ट है, ये कंट्रोल ऑफ पोल्यूशन एक्ट है। तीसरा जो एयर एक्ट आता है वो 1977 में, 74 प्लस 77 यानी 3 जोड़ दीजिए तो 77 में एयर आता है। सबसे पानी आया फिर हवा आया, ऐसे करके याद रख सकते हैं। दूसरा जो है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 में आया, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में आया, पब्लिक लाइबिलिटी इंश्योरेंस एक्ट 1991 में आया। बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट ये जो है 2002 में आता है और 2002 में सारे से क्वेश्चंस आया हुआ है क्योंकि इंपॉर्टेंट एक्ट हैं इसलिए क्वेश्चंस यहाँ से बने हुए हैं। तो ये थी सारी डिटेलिंग। आशा करते हैं अभी जो कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल आया फॉरेस्ट को लेकर के, ये चीजें क्लियर हो गई होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं नए एडिटोरियल की तरफ। तो बहुत ही मस्त एडिटोरियल यहाँ पे निकला हुआ है, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन और वुमेन की लाइफ किस प्रकार से चेंज हो रही है उसको हम देखेंगे। अभी रिसेंटली 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाया जाता है। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है सबसे प्राइमली कि वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कब मनाया जाता है। कई सारे क्वेश्चंस इससे आए हुए हैं, इसलिए याद रखिएगा 11 जुलाई याद रखिएगा वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के रूप में मनाया जाता है। यहाँ पे बात करी जा रही है इंडिया की डेमोग्राफिक जर्नी की। तो जो हम लोगों का पॉपुलेशन है किस तीव्र गति से वर्ल्ड में पहला स्थान लेने को बेताब है, तो यहाँ पे हम लोग उसके तरफ बढ़ चुके हैं। अब जो सेंसस आएगा, जो जनगणना आएगी अब रिसेंटली, उसमें बस एक ऑथेंटिक मुहर लगने की जरूरत है, तब जाकर के ये चीजें होनी शुरू हो जाएँगी कि हम लोग एक्सेप्ट कर लेंगे। अभी हम लोग चाइना और इंडिया दोनों में यहाँ पे चीज़ें चल रही हैं। चाइना भी पॉपुलस कंट्री है और इंडिया भी पॉपुलस कंट्री है, दोनों भी पॉपुलस कंट्री हैं। और यहाँ पे बात करी जाए पॉपुलेशन की तो इंडिया जो है कहीं ना कहीं सरपास कर देगा। इसी जब सेंसस होगा, ऑथेंटिक सेंसस रिलीज होगा। और ये सेंसस रिलीज कौन करती है तो आपको बता दें सेंसस रिलीज करती है अपनी होम मिनिस्ट्री। तो इंडिया की पॉपुलेशन यहाँ पे 340 मिलियन इंडिपेंडेंस से 1.4 बिलियन के आसपास यहाँ पे पहुंच गई है। तो इतना बड़ा आंकड़ा। ग्रोथ की बात करी जाए, ये जो ये जो ग्रोथ और लाइफ की बात करी जाए तो यहाँ पे रिसीडिंग कर रही है स्टार्वेशन, यानी भूखमरी कम हो रही है और इम्प्रूव कर रहा है पब्लिक हेल्थ। मेडिकल मिरेकल भी यहाँ पे हो ही रहे हैं, यानी हेल्थ सिस्टम भी हमारा सही होता हुआ नजर आ रहा है। 1941 से बात करी जाए अगर तो मेल की जो आयु थी, लाइफ एक्सपेक्टेंसी इसको बोला जाता है, आयु मेल की, वो छप्पन ईयर्स थी, जबकि बता, बताई जा रही है only fifteen percent of the boy survive करते थे। यानी जो छप्पन ईयर्स जीते थे, 56 ईयर्स जीते थे मेल, उनमें 50 परसेंट जो लड़के थे 28 साल के बाद मर जाते थे। ये ऐसी आंकड़े थे। आज की डेट की में बात करें अगर जीवन की जो सीमाएं हैं, लाइफ एक्सपेक्टेंसी हैं लोगों की, कितनी उम्र तक जीते हैं, तो यहाँ पे मैन जो है 69 ईयर जीते हैं। ये क्वेश्चन आया हुआ है लाइफ एक्सपेक्टेंसी ऑफ मैन। तो यहाँ पे 50 percent live to see the ripe old पचहत्तर, तो पच-, इसमें से 75 परसेंट जीते हैं 75 की उम्र के पार। ये आंकड़े हैं। रैपिड डिक्लाइन हुई है यहाँ पे। अगर मृत्यु दर की हम बात करें तो रैपिड डिक्लाइन हुई या बहुत तीव्र गति से नीचे गिरती हुई ये दर है। तो अभी अगर बात करी जाए यहाँ पे तो आवश्यकता है यहाँ पे इस चीज को देखने की। और यहाँ पे पहले चार चार बच्चे, पांच पांच बच्चे पैदा होते थे, लेकिन आज की डेट में अगर बात करें तो लोग एक ही बच्चे से सरवाइव कर रहे हैं, दो ही बच्चे से सरवाइव करते हुए नजर आ रहे हैं। तो जो पॉपुलेशंस है उसकी ग्रोथ और फर्टिलिटी रेट यहाँ पे डिक्लाइन हो रही है। ये अच्छी बात है, भारत का पॉपुलेशंस कंट्रोल होना चाहिए, क्योंकि पॉपुलेशंस को अगर आप स्किल्ड नहीं करेंगे तो ये पॉपुलेशंस अनस्किल्ड रह जाएगी और ग्रोथ जो है वो इम्पैक्ट होता हुआ नजर आएगा। क्यों? क्योंकि जो पॉपुलेशन होता है वही डिविडेंट होता है। अगर वो स्किल्ड है, एजुकेटेड है, हेल्दी है तो ही आपका ग्रोथ हो पाएगा, आपकी जीडीपी ग्रोथ करेगी, आपकी कंट्री ग्रोथ करेगी, डेवलपमेंट हो पाएगा। ऐसा बोले डेवलपमेंट तो सही रहेगा। मॉर्टेलिटी डिक्लाइन यहाँ पे बात बोली जा रही है, ये भी चीजें हुई। फर्टिलिटी रेट जो 5.7 1950 में थी, 2.1 पर आई है आपके 2019 में। तो यहाँ पर देखिए 1950 में ये आंकड़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट ये आंकड़े हैं।
कुछ इंपॉर्टेंट वर्ल्ड के भी आंकड़ों को अगर देखा जाए तो यंगेस्ट और ओल्डेस्ट पॉपुलेशंस अभी इन आंकड़ों के द्वारा यहाँ पे हम देख सकते हैं। तो वर्ल्ड अगर मीडियन एज, एक एवरेज एज बताया जाए तो 36 तक वर्ल्ड की पॉपुलेशन 36 साल हो जाएगी 2050 तक एक वर्ल्ड के एवरेज एज की हम अगर बात करें तो। तो देख सकते हैं अफ्रीका के लोग 2050 तक पहुँचते पहुँचते सबसे ज़्यादा यंग एज वाले रहेंगे। ये वर्ल्ड की कंडीशन है 36 साल के आसपास। यहाँ पे देख लीजिए ओशियाना ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहा है ये, तो यहाँ ऑस्ट्रेलिया में भी एवरेज यहीं से समांतर है। एशिया में भी लोग 40 एज के आसपास यहाँ पे 2050 तक रहेंगे, यानी ये भी यंग के कैटेगरी में आएगा। यूरोप में सबसे ज़्यादा बूढ़े लोग पाए जाएँगे, यहाँ पे ऐसी विशेषताएँ बताई जा रही हैं, इंफॉर्मेशंस बताई जा रही हैं। अफ्रीका में बच्चों की संख्या यहाँ पे अधिक होगी क्योंकि यंग होंगे तभी तो बच्चे होंगे। एशिया में भी रहेगी और लेटिन अमेरिका कैरेबियन में भी रहेगी। तो यूरोप में बच्चों की संख्या यहाँ पे कम हो रही है 2050 के आंकड़ों को अगर देखें तो ये स्लाइड बैकग्राउंड में निकाल के लेके आया हूँ और निकाल के लगा के आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ। तो इंपॉर्टेंट डाटा है, इस डाटा का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। फैमिली की अगर बात करी जाए यहाँ पे तो बहुत बच्चे जो हैं यहाँ पे फीवर बच्चे यानी कुछ ही बच्चे लोग पसंद कर रहे हैं यहाँ पे। ऐसा नहीं है कि पाँच बच्चे छह बच्चे, पिछली पिछली जो डिकेट थे उनसे बहुत ज़्यादा चीज़ें बदलती हुई नज़र आ रही हैं। तो यहाँ पे उन सब चीज़ों में कमियाँ आई हैं और फैमिली प्लानिंग की तरफ लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो इससे क्या होगा, वो एक आ, सही डायरेक्शन में, राइट डायरेक्शंस में अगर बात करी जाए तो बढ़ती हुए नजर आएँगे। ह्यूमन डेवलपमेंट की अगर हम बात करें जो सर्वे में है इंडिया की ह्यूमन डेवलपमेंट, यहाँ पे पचासी परसेंट वुमेन यहाँ पे रिस्पोंडेंट हैं, क्या एक्सपेक्ट भी कर रही हैं कि जो उनके बच्चे हैं बुढ़ापे में उनका मदद बनने चाहिए। यहाँ पे उन, उनकी आशा भरी निगाहें हैं और ये सच भी है, होना चाहिए। और ये ड्यूटी ही नहीं, ये आपका, मैं ये ऐसा कहता हूँ कि आप इस तरीके से ये ना देखें कि आपका ये ड्यूटी है तो आप अपना ड्यूटी कर रहे हैं। ये एक मदर और सन या फिर फादर सन या फिर इस तरीके से देखिए पेरेंट को और उनके बच्चों को, पेरेंट एंड चिल्ड्रन के बीच में जो बॉन्डिंग है वो टूटनी नहीं चाहिए। ये चीज़ें हैं क्योंकि हम लोग भी एक समय आएगा जो ओल्ड एज में हम लोग आएँगे। तो ये हैं, अभी हम लोग यूथ हैं तो इस बारे में चिंता नहीं करें, ये कहना गलत है। तो यहाँ पे चीज़ें हैं जो यंग और ओल्ड पीपल हैं दोनों को कोलाबरेट करके एक साथ यहाँ पे चलने की ज़रूरत है। तो यही चीज़ें बोली जा रही हैं जो आप अपेक्षाएँ हैं पेरेंट्स की अपने बच्चों से, वो जो हैं इस प्रकार हैं कि वो बुढ़ापे में उनका मदद करेंगे। जबकि बात करी जाए जा रही है अगर डाटा की तो केवल 11 परसेंट इस प्रकार के सपोर्ट पाते हैं अपने बच्चियों से।
ऐसी चीजें यहाँ पर बताई जा रही हैं। कई सारे सेक्स सिलेक्शंस एबॉर्शंस भी हो रहे हैं। ये क्या है? तो जो गर्भ में ही बच्चों को मार दिया जाता है उसको एबॉर्शंस बोला जाता है। यहाँ पे ये सारी चीजें भी निकल के आ रही हैं। तो ये है जो डॉटर वाली चीजें हैं, यहाँ पे डॉटर कितने लोगों को पसंद नहीं है, कई सारे लोगों। अब जो अवधारणाएँ हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से, यहाँ पे फिर भी कुछ ना कुछ चीजें चल रही हैं और चेंज होती हुई नजर आ रही हैं, लेकिन बहुत स्लो अभी भी है। तो यहाँ पे ये सारी चीजें बताई जा रही हैं जो आपको यहाँ पे मैं बताया। दूसरी तरफ बात करी जा रही है जो गर्ल्स है पर 100 बॉय एजेस अंडर 5, तो ये ड्रॉप हुआ है 96 से 91 और 1950 से 2019 तक अगर हम आंकड़े को ईयर को लेते हैं तो। वुमेन एजुकेशन की अगर बात करें यहाँ पे तो वो बढ़ा है, कोई डाउट नहीं है। 70% गर्ल जो है उनका नामांकन हो रहा है सेकेंडरी एजुकेशन क्लास 12 तक हो रहा है 70%। ये चीजें और बढ़नी चाहिए, इसमें जरूरत है। अर्ली मैरिजेस यहाँ पे बात करी जाए, child bearing remain predominant force defining women life. यहाँ पे अभी भी बच्चियों की कही जा रही है कि अर्ली मैरिजेस हो रहे हैं और चाइल्ड यानी अर्ली एज में ही वो प्रेग्नेंट हो रही हैं, जिसके कारण अपनी जिंदगी को वो आगे बढ़ाने से रुक जा रही हैं। तो यही सारी चीजें हैं। अर्ली मदरहुड बन जाना ये इस इशू क्रिएट कर रहा है। Lower fertility does not translate into higher labour force. तो अगर लोअर फर्टिलिटी रेट हम लोग 2.1 पे आ गए, 5 पॉइंट समथिंग से, जो 1950 में आंकड़ा था, अभी 2019 का आंकड़ा है 2.1। तो ये फर्टिलिटी रेट लाने से इसका ये मतलब नहीं है कि हमारे लोग इकोनॉमिक में पार्टिसिपेशन कर देंगे, खास करके वुमेन की अगर बात करें तो यहाँ पे अपने लोगों को स्किल जॉब देने की जरूरत है, ये बातें बोली जा रही हैं। तो जो डेमोग्राफिक शिफ्ट हो रहा है ये अफेक्ट कर रहा है वुमेन के लाइफ को, ओल्ड एज पीपल को, ये बातें बोली जा रही हैं। लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात करें तो प्रोपोर्शन ऑफ फीमेल जो है, यानी बहुत बहुतायत सा-, अ, मात्रा में फीमेल की जो जनसंख्या है वो 65 एज और एबव यहाँ पे इंक्रीज हो रही है। तो 5 से 11% तक यहाँ पे बात बोली जा रही है 1950 से और 22 तक के बीच में है। ये प्रोजेक्ट जो आपको बताया जा रहा है, प्रोजेक्ट कर रहा है क्या, 21% 2050 तक ये चीजें चलेंगी। तो यहाँ पे और एज पीपुल यहाँ पे होते हुए नजर आएँगे। ओल्डर मैन की अगर बात करें यहाँ पे तो मैन विल इंक्रीज और ageing for women has unique implication. इसका क्या मतलब हुआ, तो यहाँ पे जो लोग पेरेंट हमारे एज ओल्ड होंगे यानी बूढ़े होंगे, उनकी हमें और भी ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत है। और वुमेन यहाँ पे दूसरी तरफ क्या बातें बोली जा रही हैं, वुमेन जनरली मैरिज करते हैं मैन से अपने उम्र से ज़्यादा वाले, आ, मेल से। तो ये अपने उम्र से ज़्यादा बड़े मेल से यहाँ पे शादी करते हैं, जिनके कारण उनके हस्बैंड की अर्ली डेथ होती है और वो वहाँ यहाँ पे विडो के रूप में लाइफ व्यतीत करते हैं। तो ये इशू है यहाँ पे निकल के आ रहा है। 2011 सेंसस की अगर बात करें तो 18% ऑफ द मैन जो हैं 65 एज के हैं और विडो यहाँ पे चीजें निकल के आ रही हैं, इनके विडो हैं। 55% ऑफ वुमेन आर विडो, जो कि इनमें से 55% विडो के रूप में निकल के आ रहा है। तो ये जो मातृसत्तात्मक चीजें हैं इसमें बदलाव लाने की जरूरत है, तभी जाकर के जेंडर जो डिसएडवांटेज्ड हो गए हैं, यानी मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर जो भी जेंडर हैं उनको इक्वल ट्रीटमेंट यहाँ पे मिलना चाहिए और तब जाकर के ये चीजें सही तरीके से इंप्लीमेंट हो पाएँगी। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो unlike East Asian nation, East Asian nations में जो चल रहा है उस तरीके से चीजें नहीं है। कैसे? तो जो डेमोग्राफिक ट्रांसफॉर्मेशंस यहाँ पे चल रहा है has led to delay and often foregone marriage, child bearing, early marriages, child bearing remain central to Indian women's life. तो ये जो चीजें हैं यहाँ पे हम लोगों की चीजें और सेंट्रल ईस्ट एशियन चीजों में काफी चीजें अंतर हो रही हैं। यही सारी चीजें हैं। लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन वुमेन की बढ़ाने की बातें बोली जा रही हैं। क्या यहाँ पे प्रैक्टिकल स्ट्रेटजीज हो सकती है कि अपने चाइल्ड केयर को हम असेस दें, ये सारी चीजें यहाँ पे बताई जा रही हैं, जो कि आपको अभी यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर देख सकते हैं आप, national rural employment guarantee act जो चीज़ें हैं ये बहुत हद तक लोगों की ज़िंदगी को चेंज करता हुआ नजर आया, खास करके रूरल एरिया में। अर्बन एरिया में भी इसका इम्पैक्ट है लेकिन थोड़ा कम है, रूरल एरिया में ये ज़्यादा इम्पैक्ट करता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनते हुए नजर आ रहे हैं, सोशल डेवलपमेंट की बातें बोली जा रही हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप की बातें बोली जा रही हैं, ये सब हार्नेस कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं नेबरहुड कंट्री में जो भी चाइल्ड केयर सेंटर है अर्बन में, रूरल में, इसमें भी हम लोग अपने डेमोग्राफिक डिविडेंड को आगे लेकर के जा सकते हैं। तो इसका सही प्रकार से इम्प्लीमेंटेशन हो सकता है स्कीम का, और हम लोग अपने ही डेमोग्राफी को स्किल्ड बना करके उससे अपने जीडीपी में योगदान दे सकते हैं। ये क्या बोल रहे हैं, तो मान लीजिए 50% मेल हैं और 50% फीमेल हैं, तो इन दोनों का योगदान से ही आपका जीडीपी तैयार होता है। लेकिन यहाँ पे 50% फीमेल में से मात्र 20% और 30% ऐसी परसेंटेज ही निकल के आएगी, तो जो rest of the female percentage है वो रोल ही नहीं प्ले कर रही है। तो यहाँ पे क्या होगा, जीडीपी आपका कैसे ग्रो करेगा, यही क्वेश्चंस उठता हुआ नजर आ रहा है। तो ये थी सारी डिटेलिंग, आशा करते हैं चीजें क्लियर हो गई होंगी। कोई भी कंफ्यूजन हो आप आसानी से कमेंट सेक्शंस में लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नए एडिटोरियल की तरफ। तो यहाँ पे क्लीन पॉलिटिशियंस, यहाँ पे एक एडिटोरियल है, उसको हम जल्दी से कवर करेंगे कि किस प्रकार से अपने ही पॉलिटिशियंस किस प्रकार से करप्शंस murder, rape, criminal charges, उनके ऊपर किस प्रकार से चीज़ें होती हैं, वही सारी चीज़ों को यहाँ पे डिटेल में एडिटर ने यहाँ पे दिया है। तो कॉम्प्रिहेंसिव अगर देखा जाए, व्यापक तौर पर देखा जाए, बैकग्राउंड में जाकर के देखा जाए, लगभग 4001 सिटिंग मेंबर अपने लेजिस्लेटिव असेंबली में पूरे भारत की अगर हम बात करें गणना, तो यहाँ पे 4001 निकल के आ रहा है। ये डाटा इंपॉर्टेंट है। इस स्टेट और इंडियन पॉलिटिक्स में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन पे बहुत सारे चार्जेज भी हैं। तो क्या चार्जेज हैं? 4001 सिटिंग एमएलए हैं, 1777 उनमें से जो कि 44% हो जाते हैं, उनके ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं। अब सोचिए ये लोग इलेक्ट होकर कैसे पार्लियामेंट में चले जा रहे हैं, ये लोग इलेक्ट होकर कैसे पार्लियामेंट में चले जा रहे हैं। यहाँ पे रोल है पब्लिक की, तो पब्लिक अगर इनको इलेक्ट कर रहा है तो ही तो जा रहे हैं, यानी इनकी क्या गलती है, ये भी क्वेश्चन उठ रहा है। सामान्यतः गलती तो इनकी भी है और गलती पार्टी की भी है जो इनको टिकट सेल आउट कर रही है। तो ये चीजें हैं। तो टिकट सेल आउट कर देने से ये मार्केट में आ जाते हैं और इनको मजबूरी हो जाता है वोटर्स को कि किसी न किसी को वोट देना है। तो किसको वोट दें जब सब यहाँ पे करप्शंस में और क्राइम में इंडल्ज हैं। तो उन्हीं लोगों में से हमें कौन सही, यानी 100 खराब में से कौन कम खराब है, उसे सेलेक्ट करना पड़ता है, जो कितना डिफिकल्ट है। एक डेमोक्रेसी, डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक कंट्री की अगर हम बात करें तो डेमोक्रेटिक कंट्री में ये व्यक्ति का अधिकार है कि वो वोट दे, तो ये सच बात है, ये हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है वोटिंग, लेकिन एक प्रकार से अपने संविधान में चीजें हैं और मेंशन करी गई है। तो वोट देना तो संवैधानिक अधिकार बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन वोट देना हमारा अधिकार है, तो वोट हम देते हैं और यही तय करता है कि कौन जाएगा पार्लियामेंट में। तो हमें सबसे पहले वोट देने से पहले ही ये सेलेक्ट करना होगा कि किसे देंगे और उन पॉलिटिशियंस को वोट देना चाहिए जो कम से कम यहाँ पे क्रिमिनल चार्जेज उनके ऊपर नहीं है। तो अब आंकड़े को देखिए और समझिए और निर्णय लीजिए। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, करंट लोकसभा की अगर हम बात करें तो 43% एमपी जो जिसे हम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट करते हैं और हिंदी में सांसद कहते हैं, उनके ऊपर क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं। ये चीजें हैं जो अभी आपको बता रहा हूं। 2004 की बात करी जाए ये चीजें 22% थी। ये सारी चीजें अभी आज के डेट में डबल हो गई, यानी कभी पहले आधी थी तो आज के डेट में करंट गवर्नमेंट के पास इतने सारे क्रिमिनल पॉलिटिशियंस एमपी यहाँ पे बैठे हुए हैं। ये चीजें किस क्या क्या चीजें दर्शाती हैं कि हम लोग किसको इलेक्ट करके अपने पार्लियामेंट में भेज रहे हैं जो हमारे ऊपर लॉ बनाएँगे। ये चीजें अब जनता को सोचनी चाहिए। दूसरी बातें बोली जा रही हैं, जो भी यहाँ पे चीजें दी गई हैं ये ऐसा नहीं है कि ऐसे मनगढ़ंत रिपोर्ट बना दिया उसके आधार पे, ये काफी, अ, एम्फेसाइज्ड है, काफी, अ, यहाँ पे वैलिड क्राइम है जो आपको उसके आधार पे बताई जा रही है, यानी वैलिड क्राइम के आधार पे बताई जा रही है। जो केस रजिस्टर्ड हुआ है और due process of the investigations यहाँ चल रही है, उनमें इस तरीके की चीज़ें यहाँ पे आपको लेकर के आए हैं, तब जाकर के ये आंकड़े बताई जा रही हैं। तो जो चार्जशीट है, प्रिलिमिनरी हियरिंग है, उस, उसको लेकर के कोर्ट से ये चीज़ें निकली हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये आंकड़े हैं और इन आंकड़ों में से निकल के आता है कैसी क्रिमिनल चार्जेज हैं। दोनों चीज़ों को देखा जाए तो यहाँ पे जनता जनार्दन जो निकल के आती है, जनता जनार्दन का रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अपने देश के पॉलिटिशियंस का कैरेक्टर कैसा होगा, क्योंकि कैरेक्टर पॉलिटिशियंस का हम ही लोग वहां पर निर्धारित करेंगे। इलेक्ट अगर वोट डालकर उनको जिताकर हम सांसद बनाकर पार्लियामेंट में भेज सकते हैं तो हमारे अंदर इतनी पावर है, हम अपने एक सही वोट को सही तरीके से इस्तेमाल करें। और ये मैटर ही नहीं करता है कौन किस पार्टी का है, हर एक वोटर को एक इंडिविजुअल के तरीके से देखना चाहिए और पार्टी से क्या रिलेशन है ये बिल्कुल भी नहीं देखना चाहिए। इस तरीके से चीज़ें बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए कि यह व्यक्ति किस पार्टी का है, क्योंकि पार्टी नहीं आएगी कार्य करने, आपके बीच वही एमएलए वही एमपी आएगा। इसलिए उस एमपी के व्यक्तित्व को, कार्य को, नॉलेज को, पर्सनालिटीज को परख कर ही वोट देना चाहिए। दूसरी चीजें यहाँ पे जो निकल के आ रही हैं क्या कि पॉलिटिकल पार्टी जो हैं यहाँ पे सेलेक्टिवली इसी लॉ को यहाँ पे इम्प्लीमेंट करती हैं और ये जो चीजें हैं सिस्टम में इस प्रकार के चेंज को एक्सेप्ट भी नहीं कर पाती हैं, यानी चेंज लाने के लिए राजी ही नहीं है कोई। तो यहाँ पे ये सारी चीजें बातें बोली जा रही हैं। मोस्ट केसेस फाइल की गई हैं पार्टी के द्वारा, तो यहाँ पे एमएलए, एमपी ये सब लोग बिलोंग करते हैं पावर से, तो इनके अंदर भाई पावर है। और ये जो बातें बोली जा रही हैं, cases are not all politically motivated, यहाँ पे पॉलिटिकली मोटिवेटेड नहीं है, यहाँ पे सारी चीजें क्या है केसेस, यहाँ पे इंपॉर्टेंट, यहाँ पे ओरिजिनल केसेस उन पे लगे हुए हैं, तब ये बातें बोली जा रही हैं। अगर गहन अध्ययन करा जाए सीरियस क्रिमिनल केसेस किसके किसके ऊपर है, तो कन्विक्शंस निकल के आती है, जेल सेंटेंस पांच साल का तो बिल्कुल होना ही होना है। तो 1136 जो कि 28% है एमएलए के ऊपर आज के डेट में। 47 एमएलए यहाँ पे हैं जो मर्डर करके पहुंचे हैं, 181 हैं जो अटेम्प्ट टू मर्डर करके पहुंचे हैं, 114 हैं जिनके ऊपर क्राइम अगेंस्ट वुमन है, यानी औरतें के ऊपर हिंसा करने में एक सौ चौवन लोगों का यहाँ पे केसेस है। 14 लोग रेप करके भी यहाँ पर पार्लियामेंट में और एमएलए बनकर बैठे हुए हैं असेंबली में।
ऐसी चीजें हैं। स्टेट और यूनियन के आंकड़ों को देखा जाए तो highest number of serious criminal cases are Delhi. तो दिल्ली में 53%, ये चीजें देखिए जो समझ से परे है। दिल्ली में 53% और बिहार में 59%। सीधे दिल्ली के बाद बिहार आता है। ये आंकड़े आश्चर्य हैं। तीसरा महाराष्ट्र, फिर झारखंड, उसके बाद तेलंगाना, फिर आता है आपका उत्तर प्रदेश जो 38% है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ऐसी नहीं है जो यहाँ पे ये बोले कि मेरे पास कोई भी दाग नहीं है, कोई भी क्रिमिनल नहीं है जिन्हें हम यहाँ पे नहीं है। तो ऐसी पार्टियां हैं। बीजेपी के अंदर अगर बात करें तो 479 एमएलए हैं क्रिमिनल केसेस के साथ। यहाँ पे 337 के पास जो सीरियस क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं। वहीं बात करी जाए दूसरी सबसे बड़ी पार्टी जो भारत की सबसे पुरानी पार्टी है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, जो भारत को आज़ाद कराने में योगदान दी थी। 1885 में इसकी स्थापना हो जाती है और यहाँ पे ये जो पार्टी निकल के आई है 334 एमएलए यहाँ पे इसके भी क्रिमिनल केसेस को चार्ज इनके ऊपर भी है। 334 एमएलए इनके भी हैं। किसको इलेक्ट करें यही समझ में जनता को तो नहीं आती है। एक सौ चौरानवे इनके ऊपर भी सीरियस क्रिमिनल केसेस हैं। अब देखिए एक सौ चौरानवे यहाँ पे आईएनसी की है जिनके ऊपर हीनियस क्राइम है, सीरियस क्राइम है, याद रखिएगा इस चीज को। एक सौ चौ, एक सौ चौरानवे है। यहीं पे अगर हम बात करें सीरियस और हीनस क्राइम की तो यहाँ पे देखिए 377 है। ये आंकड़े इनसे तुलना करिए। अब क्या करें, क्योंकि इन्हीं में से हमको चूज करना पड़ता है। हमें नोटा का बटन दबाएंगे तो उसका रिजल्ट परिणाम सही नहीं निकलेगा। इससे क्या होगा, इससे रिजल्ट ये तो है कि नोटा मतलब नन ऑफ द एबव, कोई पसंद ही नहीं है लीडर, सारे लीडर यहाँ पे करप्शन है, करप्टिव हैं, तो हम नोटा का बटन दबा देते हैं। लेकिन उसका भी एक यूजेस है, उसका भी एक लिमिट इंपैक्ट है। ये सारी चीज़ें बताई जा रही हैं। डीएमके की पार्टी में भी हैं, टीएमसी में भी हैं, आम आदमी पार्टी में भी हैं, वाईएसआर कांग्रेस में भी हैं, समाजवादी पार्टी में भी हैं, भारतीय राष्ट्रीय समिति इनमें भी हैं। तो जो भी पार्टी है सब में यहाँ पे है, ऐसा कोई भी नहीं है कोई पार्टी ये कह दे जिसमें यहाँ पे क्रिमिनल केसेस नहीं है। ये सारे आंकड़े हैं। 2019 की इलेक्शंस में बात करी जाए तो बीजेपी के पास यहाँ पे 116 एमपी थे जिनके पास क्रिमिनल केसेस था, क्रिमिनल रिकॉर्ड था। अगर वही इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करी जाए तो 29 यहाँ पे इसके एमपी थे। डीएमके की बात करी जाए द्रविड़ा मुनेत्रा कझगम तो यहाँ पे 10 थे। टीएमसी की बात करी जाए 9 थे। जेडीयू की बात करी जाए 13 थे। देखिए सारे के सारे पार्टी की यहाँ पे क्रिमिनल रिकॉर्ड हैं जो आपको मैं गिना नहीं सकता। जेंडर रिप्रेजेंटेशन की बात करी जाए कि इतने वहां पे फीमेल जाकर के पार्लियामेंट में या असेंबली में बैठ रही हैं, तो यहाँ पे ओनली 9% एमएलए यहाँ पे सीट जीत कर आ रही हैं। तो एमएलए यहाँ पे बात करी जाए जो ग्रेजुएट हैं 66 परसेंट वुमेन यहाँ पे, और एवरेज एसेट की बात करी जाए, एसेट भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी इलेक्शन में। अगर आप एक एमपी हैं तो आपका एसेट तय करेगा कि आप जीत के आ रहे हैं कि नहीं। वो क्यों? क्योंकि एसेट अल्टीमेटली आप इलेक्शंस में कितना खर्च कर रहे हैं ये तय कर देता है। तो यहाँ की जनता को ये सोचना होगा कि उनके पैसे लेकर के उनको वोट ले रहे हैं कि हम अपने सोच की वजह से वोट दे रहे हैं। तो ये चीज़ें जब तक नहीं बदलेंगी, ये सरकार की चीज़ें हम लोग हम लोग के प्रति सरकार कार्य कभी नहीं करेगी। तो यही चीज़ें हैं जो सोचने योग्य बातें हैं। तो जिसके पास ज़्यादा पैसा है, जीतने के चांस उसके पास ज़्यादा है, जिसके पास कम है, जीतने के चांस उसके पास कम है। तो यही चीज़ें यहाँ पे बताई जा रही हैं। बात करी जा रही है स्पेंडिंग इलेक्शंस में किस प्रकार से खर्च हो रहे हैं, तो यहाँ पे देखिएगा इक्विपमेंट पे, कुकिंग मटेरियल पे, मोबाइल फ़ोन देने पे, कपड़े देने पे और दारू शराब पे खर्चा, कैश खर्चा, ये सारे खर्चे इलेक्शंस में जोड़े जा रहे हैं। तो देखिए इलीगल तरीके से भी इसका उपयोग किया जा रहा है, मनी पावर का उपयोग किया जाता है इलेक्शंस में। यहाँ पे कैंडिडेट जो स्पेंड करते हैं, क्या-क्या लिमिट रखी गई है, 40 लाख एमएलए के लिए और 70 लाख एमपी के लिए रखी गई थी, जो कि अभी बढ़ा करके 90 लाख कर दी गई है। क्वेश्चंस बन सकता है, याद रखिएगा। तो 40 एमएलए और 70 इसके लिए था एमपी के लिए, जो अभी 90 लाख कर दी गई है। तो ये इलेक्शन कमीशन लिमिट लगाता है, इन सब चीज़ों को याद रखिएगा। नंबर आप एमएलए और एमपी की बात करी जाए, कितना क्रिमिनल रिकॉर्ड है, तो ये बढ़ता हुआ जा रहा है। क्यों? क्योंकि पार्टी लीडर यही सब चीज़ से अपनी टिकट बेचती हैं, वो भी पैसे लेकर के ही टिकट यहाँ पे बेचती हैं। कोई भी पार्टी बिना पैसे लिए यहाँ पे कैसे टिकट बेच देगी, कुछ लोगों को छोड़ के। तो ये चीज़ें हैं जो टिकट लेने के बाद चीज़ें बेची जा रही हैं। तो जाहिर सी बात है वो अगला आएगा तो वो भी अपना पैसा ही बनाने के लिए सोचेगा, जनता की भलाई भूल जाएगा। तो ये यहाँ पे इशू है जो निकल के आ रही हैं। इसीलिए इस सो कॉल्ड एडवांस कंट्री में क्या है, जो टिकट की डिस्ट्रीब्यूशंस है वो भी सोच समझ के पार्टी को करनी चाहिए। अगर पार्टी किसी भी क्रिमिनल को उठा के लेकर के आ रही है और वो जीत के आ रहा है तो कौन आएगा, टिकट किसको दे रही है, तो वही तो जीत के आएगा। तो ये निर्णय यहीं पे लेना होता है। पॉलिटिकल लीडर की अगर हम बात करें, यहाँ पे जो टिकट हैं और जो पीपल हैं यहाँ पे, ये क्या क्या है, टिकट उन्हीं को डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है जिसके पास पावर है, जिसके पास पहला यहाँ पे पकड़ भी है। तो नेक्स्ट इलेक्शंस में भी इसी प्रकार की चीज़ें होंगी और 2024 की चीज़ें आपके आंखों के सामने है। तो एवरी पार्टी यहाँ पे इस चीज़ से डर रही है कि कोई भी रिफॉर्म ना आ जाए। तो इसमें रिफॉर्म कौन लाएगा जब सब पार्टी ही आपस में क्रिमिनल रिकॉर्ड रखी हुई है। तो यही सारी डिटेलिंग थी जो आपको मैं बताया। आशा करते हैं ये चीज़ें पसंद आई होगी। अगर आप भी एक जिम्मेदार नागरिक और वोटर हैं तो कमेंट सेक्शंस में ज़रूर लिखें कि आपका जो चुनाव होता है किसी भी एमपी, एमएलए या फिर डोमेस्टिकली पंचायत लेवल पे, आप क्या देखकर इलेक्ट करते हैं अपने उस लीडर को? क्वेश्चंस मेरा है, कमेंट खुला है, वहाँ पर जाकर के कमेंट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नए एडिटोरियल की तरफ। तो ये पॉलिटिक्स ऑफ यूसीसी, ये क्या है? यूनिफॉर्म सिविल कोड, इसके ऊपर क्या चीजें चल रही हैं। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इसी मानसून सेशन में ये चीजें लेकर के आने वाले हैं। बहुत सारे लोग ये बात बोल रहे हैं कि इस बार यूसीसी लागू हो जाएगा। अपोजिशन इस पे टूट पड़ी है कि यहाँ पे मुस्लिम के विरुद्ध चीजें हो रही हैं और जो रूलिंग पार्टी है क्लेम कर रही है अपोजिशन यहाँ पे भड़का रहा है। सुप्रीम कोर्ट जो है यहाँ पे स्ट्रक डाउन किया ट्रिपल तलाक, जो भी तीन बार तलाक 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 मुस्लिम का बोल करके लोग यहाँ पे उन मुस्लिम महिलाओं को छोड़ करके दूसरे से शादी कर लिया करते थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इस चीज को हटा दिया है, यानी महिलाओं को सम्मान मिला है, मुस्लिम महिलाओं को उनका हक मिला है, जिससे मुस्लिम महिलाएँ भी खुश हैं। तो ये चीजें हैं जो निकल के आई हैं। इंपॉर्टेंट चीजें क्या हैं कि जो भी यूनिफॉर्म सिविल कोड है, जो यहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की बातें बोली जा रही हैं, उसमें क्या है? सबसे पहले मुद्दा आता है रिलीजन का, कम्युनिटी का, रेस का, ये चीजें निकल के आती हैं। फिर आता है पर्सनल लॉ का। पर्सनल लॉ इंपॉर्टेंट सेक्शंस है। इस चीज में अगर हाथ डालती है गवर्नमेंट तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे एथनिक कम्युनिटी हैं, बहुत सारे ऐसे हिंदू में भी कम्युनिटी हैं, बहुत सारे देश में ट्राइबल कम्युनिटी हैं, जिनके laws, regulation, tradition, culture, ritual ये मैच नहीं करेंगी यूनिफॉर्म सिविल कोड से। यूनिफॉर्म सिविल क्या है? एक प्रकार का, एक प्रकार से लॉ फ्रेम किया फॉर ऑल पीपल, तो सभी के लिए एक प्रकार से एक सेट ऑफ द रूल तैयार कर रहा है, वो सबको मानना होगा। तो क्या ये यूनिफॉर्मली इंप्लीमेंट हो सकता है? यही सारी चीजें इशू को देख करके लाने की जरूरत है। पर्सनल लॉ यहाँ पे इंडल्ज होगा तो इसमें क्या आ जाएगा? तो मैरिज आ जाएगा, कवर आ, डिवोर्स आ जाएगा, सक्सेशंस आ जाएगा। ये क्या होता है? एक प्रकार से सक्सेशंस यानी उत्तराधिकारी की बातें बोली जा रही हैं। इनहेरिटेंस, एडॉप्शंस, एलिमोनी और मेंटेनेंस, किस प्रकार की चीजें यहाँ पे चलेगी, जो ब्रिटिश राज के समय से यहाँ पे चीजें चल रही हैं वो किस प्रकार से चीजें चलेंगी। लॉ मिनिस्टर भीमराव अंबेडकर जो बनाए गए थे वो भी सपोर्ट किए थे, यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू भी सपोर्ट किए थे ये यूसीसी को। लेकिन परंतु किंतु बंधु क्या ये जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है, जब भारत का संविधान निर्माण हो रहा था उस समय ही डिस्कशन हुआ था कि यूसीसी को लाया जाए, लेकिन क्यों नहीं आ सका? क्योंकि यहाँ पे जो स्टेट थे, जो छोटे-छोटे राज थे, सबकी यहाँ पे कंसेंट इंपॉर्टेंट रखी गई थी। लेकिन कुछ लोगों ने अपना जाहिर किया कंसेंट, कुछ लोगों ने कंसेंट ही नहीं दिया, इसलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं आ सकी। तो क्या बातें बोली जा रही हैं यहाँ पे? स्टेट की वॉलंटरी एक्शंस, डिसीजंस पे बातें बोली जा रही हैं। ये भी चीज़ें इस प्रकार से इंप्लीमेंट होनी चाहिए, न कि प्रेशर में, फोर्स में, दबाव में इंप्लीमेंट कर देना चाहिए, क्योंकि भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, सबको लेकर के चलने का भारत की जिम्मेदारी है। Hindu society, patriarchal society, Muslim group, यहाँ पे बहुत सारे ऐसे हैं जो इशू क्रिएट करते हैं। शरिया लॉ की बात करी जाए तो यहाँ पे ये भी एक इशू है। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे क्या बोला है? सुप्रीम कोर्ट ये भी बोला है आर्टिकल 44 को आप यहाँ पे इंप्लीमेंट करने का प्रयास करिए। तो 2015 में ये चीजें बोला है सुप्रीम कोर्ट, ये क्लियरली मेंशन है। <clears throat> हिंदू की अगर हम बात करें तो यूनिफॉर्म यहाँ पे बहुत सारे कस्टम प्रैक्टिसेस हैं जो यहाँ पे यूनिफॉर्म, अ, कस्टम नहीं है, यानी एक प्रकार का रीति रिवाज नहीं है हिंदू में भी बहुत सारे। तो यहाँ पे डिफरेंसेस हैं, उन सब चीज़ को लेकर के देखने की जरूरत है। प्रॉपर्टी की राइट इशू हो जाती है कि ये केवल मेल को क्यों मिलेगी, फीमेल को, बच्चियों को, डॉटर को क्यों नहीं जाती है। कई सारे ऐसे भी लोग हैं यहाँ पे मेन वुमेन जो इनको राइट्स की भी डिस्क्रिमिनेशन फेस करनी पड़ती है। ऑनर किलिंग और रिग्रेसिव प्रैक्टिसेस, ऐसे प्रैक्टिसेस जो समाज में बिल्कुल भी माननीय नहीं है, ऐसे चीजें चलती हैं। ऑनर किलिंग क्या हो सकती है? तो ये लव जिहाद, लव जिहाद क्या है? तो मान लीजिए मुस्लिम लड़का और हिंदू लड़की, या फिर उल्टा सीधा कर लीजिए, तो ये इसमें शादी कर लेने से, प्रेम करने से इसको मार दे रहे हैं, ये लव जिहाद हो जा रहा है। तो जिहाद बहुत प्योर वर्ड था। जिहाद क्या था? अंदर की बुराइयों को मारना ही मुस्लिमों के शरिया में जिहाद लिखा गया है, कुरान में जिहाद लिख-, जिहाद लिखा गया है। लेकिन इसका मैट-, मतलब जो है आने वाले समय में जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, इसका मतलब बदल दिया गया है, जिसके कारण जिहाद जिहाद जब भी सुनते हैं तो ये हिंदू मुस्लिम लेकर के उठ जाते हैं। लेकिन ये चीजें हैं ही नहीं। अपने अंदर की बुराइयों को मारना, अपने अंदर की कमियां, इविल्स को मारना, ये चीजें हैं जिहाद। तो कितनी प्यारी चीजें हैं, ये समझना चाहिए हम लोगों को। सुप्रीम कोर्ट 2014 में ये डिक्लेयर करता है मुस्लिम शरिया के अंदर कि को ये जो मुस्लिम शरियात है ये लीगल सैंक्शंस को फॉलो नहीं करता है, यानी इसको लीगैलिटी में नहीं रखता। तो यहाँ पे जो भी मुस्लिम करीक हैं यहाँ पे उठ खड़े होते हैं, ये चीजें हैं। मैच्योर डेमोक्रेसी की बात करी जाए ये वेस्ट की, जो भी वेस्ट कंट्री है, डेवलप कंट्री है उनकी, तो यहाँ पे लॉ गारंटी करता है सिटीजन्स को कि ये फ्रीडम प्रैक्टिस करने की, फ्रीडम टू प्रैक्टिस और अपनी रिलीजन्स को प्राइवेट लाइफ में रखें। लेकिन एक प्रकार से कॉमन सिविल और क्रिमिनल कोड लेकर के आता है, यानी यूसीसी एक एरिया में उनके पास भी है तो हम लोग अपने भी एरिया में यहाँ पे लेकर के आ सकते हैं। कास्ट, क्रीड, कलर, जेंडर, इनको छोड़ करके ये चीज़ें हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो जस्टिस सिस्टम, सिविल कोड जो है अभी ये चीज़ें इवॉल्व होती हुई आ रही हैं 200 साल से भारत में, अंग्रेजों के समय से ये चीज़ें इवॉल्व होती हुई आ रही हैं। तो जो भारत में वुमेन को एम्पावरमेंट के खिलाफ चीज़ें चल रही हैं, जो डिट्रीमेंटल है, खाप पंचायत भी बहुत हद तक डिट्रीमेंटल है, वुमेन को ऊपर नहीं आने देती, ये सब चीज़ों पे क्या होगा, एक यूनिफॉर्मिटी आएगी और लॉ बनेगा तो कहीं ना कहीं एम्पावरमेंट वुमेन की होती हुई नजर आएगी। प्रत्येक सीजन को यहाँ, प्रत्येक सिटीजन को यहाँ पे कॉमन सिविल और पेनल कोड के अंदर equal treatment under the law होनी चाहिए, ऐसी अपॉर्चुनिटी सबको मिलनी चाहिए। ये चीज़ें बोली जा रही हैं। तो आशा करते हैं ये जो एडिटोरियल था आपको अच्छा लगा होगा और ये चीज़ें समझ में आई होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्लाइमेट इंपैक्ट की तरफ। तो जो मानसून आया हुआ है तबाही मचा रहा है पूरे नॉर्थ में। हिमाचल प्रदेश का कुल्लू वाला सेक्शन जो ब्यास नदी है भयंकर तोड़फोड़ मचाई है और नदियों को और उफान पे लेकर के आई है, जिससे वहां पे 40-50 लोगों की डेथ भी हुई है। तो इम्पैक्ट climate change की वजह से बढ़ रही है। अब थोड़ा देखा जाए climate change होगा तो क्या-क्या इम्पैक्ट कर सकता है, उसको हम यहाँ पे देखेंगे। तो अगर हम बात करें climate change से इम्पैक्ट की, तो सबसे पहले हम लिखेंगे जियोग्राफिकल, फिर यहाँ पे लिखेंगे इकोनॉमिकल, फिर लिखेंगे कैजुअलिटी। ये सारी चीजें हैं। जियोग्राफिकल में हर क्षेत्र में इंपैक्ट करेगा, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर से लेके आपके लिविंग स्टाइल्स तक हर चीज को इंपैक्ट करता हुआ नजर आएगा। इकोनॉमिकल अगर सेंस में देखें तो ये अगर बाढ़ कर रहा है, फेमाइन कर रहा है, फ्लड ला रहा है, तो आपका ही लॉस होगा, आपकी देश के रीजन की प्रोडक्टिविटी घटेगी, फार्मर डिस्ट्रेस में आएंगे, आत्महत्या की तरफ जाएंगे, ये सब चीज़ें बढ़ती हुई नजर आएंगी। कैजुअलिटी की बात करी जाए तो जो सुनामी आएगी, फ्लड आएंगे, फेमाइंस आएंगे, तो लोगों का डेथ इसी प्रकार से होगा। फ्लैश फ्लड आ रहा है आज के डेट में अगर हिमाचल प्रदेश में, तो लोगों का डेथ हुआ कि नहीं, तो ये किस प्रकार से इंपैक्ट कर रहा है हम सब कनेक्ट करके देख सकते हैं। केवल एक चीज से कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, जिसके कारण और भी तीव्र गति से ह्यूमिड वातावरण बन रहा है और फ्लैश फ्लड आता हुआ नजर आ रहा है। तो ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करने के लिए 1.5 डिग्री सेल्सियस तक प्री इंडस्ट्रियल लेवल का जो हम लोग पैमाना रखे हैं उसको, उस पर हम लोग अगर कार्य करें तो बहुत हद तक ये चीजें रुकेंगी। लेकिन कोई कार्य करने को तैयार नहीं है। क्यों? सारी कंट्री इस रेस में लगी हैं किस प्रकार से जीडीपी को आगे लेकर के चला जाए। इस रेस में कंट्री बहुत कम लगी हैं किस प्रकार से इन्वायरमेंट को सेफ रखा जाए, हेल्दी रखा जाए, जिसके कारण ये इशू निकल के आती है। अल्नीनो अपना अलग तबाही मचाता हुआ नजर आता है, हर 3 से 7 साल के अंदर अल्नीनो आ जाता है, तो ये इंपैक्ट इंडिया पे निकल के आती है और ये वही साल है जो अल्नीनो का इंपैक्ट निकल के आ रहा है। अब अल्नीनो आ गया तो थोड़ा ये भी देख लेंगे कि अल्नीनो होता क्या है। तो अल्नीनो एक प्रकार का फेनोमेनन है, प्रोसीजर है, ये याद रखिएगा सदैव। नॉर्मल ईयर में क्या होता है? नॉर्मल ईयर में ये आपका ऑस्ट्रेलिया है, ये आपका साउथ अमेरिका है। यहाँ पर जो करंट होते हैं, करंट क्या है, तो ये ओशियंस के ऊपर बहुत बड़े पैमाने में ये वाटर सर्कुलेशन सिस्टम होते हैं, उनको करंट बोला जाता है। यहाँ पे क्या होता है, कोल्ड करंट होता है, यहाँ पे क्या होता है, वार्म करंट होता है। तो जो इक्वेटोरियल विंड्स होते हैं गेदर होते हैं यहाँ पे और वार्म वाटर को पुल करते हैं टुवर्ड्स वेस्ट। तो ये चीजें हैं, याद रखिएगा, इक्वेटोरियल करंट का यहाँ पे रोल होता है। तो वेस्ट की तरफ यहाँ पे वार्म वाटर को पुल कर लेते हैं। लेकिन यही चीजें जब अल नीनो का हो जाता है, यहाँ पे अल नीनो ईयर की देखेंगे तो ये पैसिफिक ओशियन में सारी खेलें हो रही हैं, तो स्टर्ली विंड यहाँ पे कार्य करता है और स्टर्ली विंड वीक हो जाने की वजह से यहाँ पे क्या होता है, स्टर्ली विंड यहाँ पे वीक हो जाता है। वीक हो जाने की वजह से जो वार्म होते हैं ये शिफ्ट हो जाते हैं पेरुवियन करंट के आसपास, और जो पेरुवियन करंट होता है वो शिफ्ट हो जाता है कहाँ पे, ऑस्ट्रेलिया के प्लेट के आसपास, जिसके कारण यहाँ पे मानसून बदल जाती है, अ, क्लाइमेट बदल जाती है और ये इश्यू निकल के <coughs> सॉरी आती है। तो ईस्टवर्ड और <coughs> सॉरी ईस्टवर्ड और वेस्टवर्ड का ये चीज़ें आपको समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे वार्मर चीज़ें देख सकते हैं यहाँ पे, और ये इम्पैक्ट तो यहाँ पर आपको दिखा। तीसरा जो इम्पैक्ट इंडिया की बात करी जाए तो यहाँ पे क्या लेके आएगा, फ्लड लाएगा, फ्लैश फ्लड लाएगा, फेमाइन लाएगा, प्रोडक्शन घटेगा, यहाँ पे ड्रॉट आएगा, डिजर्टिफिकेशंस बढ़ेंगी। तो ये क्या होता है, भारत में जो है रेगिस्तान अच्छे अच्छे बनते नजर आ जाएँगे, सूखा पड़ेगा, ये जो है प्रोडक्शंस घट जाएगा, उत्पादन क्षमता घट जाएगी, फ्लड और ये जो फेमाइन आएँगे, सूखा पड़ेगा, ये सारी चीज़ें भारत में होनी शुरू हो जाएँगी। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको मैं बता रहा था। तो इम्पैक्ट यही है कि इस प्रकार से जो टारगेट कर रहा है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है और ह्यूमिड एटमॉस्फेयर यहाँ पे स्टेरॉइड वेदर यहाँ पे कार्य करती हुई नजर आ रही है। जबकि एल नीनो की बात करी जाए तो अभी आपको सारा फिनोमेना मैं एक्सप्लेन किया, और जो है यहाँ पे टेम्परेचर यहाँ पे इंक्रीज होती हुई नजर आ रही है 1.5 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे जो टारगेट रखी गई थी पेरिस कॉन्फ्रेंस में, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी पेरिस में जो हुई थी 2015 में, वहां पे ये चीजें सेट करी गई थी 1.5 डिग्री सेल्सियस, ये बढ़ती हुई और नजर आ रही है। आगे बढ़ते हैं नए इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ। तो यहाँ पे देखेंगे सुनील छेत्री बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हैं, इनके बारे में कितने लोग जानते हैं ये कमेंट सेक्शंस में आप लोगों से मेरा विनती है, अनुरोध है, जरूर लिखें। क्या आप लोग इनके बारे में इतनी अच्छी डिटेलिंग जो आपको मैं देने वाला हूं इस स्लाइड में, क्या आप पहले जानते थे इनके बारे में? और जानते थे तो यस लिखिए, नहीं जानते थे तो नो लिखिए। सुनील छेत्री के बारे में आप इस प्रकार के आंकड़े जानते हैं कि नहीं? सबसे पहले आपको बता दें ये किस गेम से रिलेटेड हैं, तो ये फुटबॉल के प्लेयर हैं, याद रखिएगा।
फुटबॉल के प्लेयर हैं, 38 साल की अभी रिसेंटली इनकी उम्र हो गई है और अभी भी one of the fittest player की कैटेगरी में ये आते हैं। सोचिए 38 साल की उम्र में, आपको बता दें क्रिकेट एक गेम है जिसमें इतनी मेहनत नहीं लगती, एक स्किल लगती है, लेकिन ये जो गेम है फुटबॉल, इसमें स्किल एंड मेहनत दोनों भरपूर लगती है। याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इसमें मेहनत लगती है। क्रिकेट से तो कई गुना मेहनत इसमें लगती है, क्योंकि 90 मिनट आपको फील्ड में लगातार दौड़ने होते हैं, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट होता है। सुनील छेत्री एक लीडिंग प्लेयर हैं ब्लू टाइगर स्टाइल में। ब्लू टाइगर किसको बोला गया है? इंडियन को बोला जाता है, जो कि प्राइड का बात है। तो ये चीजें हैं और अपने स्कोर को यहाँ पे 92 गोल्स 142 गेम्स के अंतर्गत ये चीजें 92 गोल करते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि एक ब्रिलियंट अचीवमेंट है। ये अपने कंट्री का नाम बढ़ाते हुए नजर आए हैं ये सुनील छेत्री। अब इनके आंकड़ों को अगर देखा जाए तो 92 इंटरनेशनल जो गोल है ना, वह इनका चौथा हाईएस्ट गोल है, यानी वर्ल्ड में जो प्लेयर हैं उनमें इनका चौवा रैंकिंग यहाँ पे देख सकते हैं, highest in all time list after किसके बाद, तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जिनका नाम है वो 123 गोल किए हैं, ये 92 गोल किए हैं। तो कंपेयर कर सकते हैं इतने बड़े पर्सनालिटी जिनका नाम कोने-कोने में भारतीय बच्चा जानता है, उनका क्या नाम है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो। अली डेल की बात करी जाए यहाँ पे तो 109 है, लियोनेल मेस्सी की बात करी जाए तो 103 गोल के साथ है। इनकी बात करी जाए चौथे पे तो अपने देश के सुनील छेत्री यहाँ पर आते हैं। बात करी जाए ये पर्सनालिटी जो अभी तक इनको इतनी पहचान जो मिलनी चाहिए भारत में वो नहीं मिल पाई, उसका क्या कारण है? तो आपको बता दें भारत में सबसे ज़्यादा जो प्यारा गेम माना जाता है वो क्रिकेट को यहाँ पे इम्पोर्टेंस दी जाती है। फुटबॉल देखने तो बहुत सारे लोग जाते भी नहीं हैं। तो यहाँ पे ऐसी चीज़ें हैं, इस, इस फील्ड से आने के बाद, इस कंट्री से आने के बाद यहाँ पे फिर भी इस तरीके से अचीवमेंट रखना कितनी बड़ी भारत की उपलब्धि होती है, ये क्रिस्टियानो रोनाल्डो भी समझ सकते हैं, अली डेल भी समझ सकते हैं, लियोनेल मेस्सी भी समझ सकते हैं, क्योंकि इनके कंट्री में तो यहाँ पे क्या है, इनके कंट्री में तो क्रिकेट का गेम ही नहीं लगभग लगभग है। तो यहाँ पे सोचिए अपने कंट्री में क्रिकेट भी है, फुटबॉल भी है और टॉप रैंक के प्लेयर भी हैं अंडर 10 में। यहाँ पे जन्म की बात करी जाए उन्नीस सौ चौरासी 3 अगस्त को हुआ था और कोई ये नहीं कहेगा सुनील छेत्री आपके तेलंगाना में पैदा हुए हैं, सब लोग बोलेगा वेस्ट बंगाल के प्लेयर हैं, क्योंकि कुछ इन्हीं प्रकार से इनकी खूबी वेस्ट बंगाल से जुड़ी हुई है। कितनी सुंदर बातें हैं। सिकंदराबाद में ये पैदा हुए हैं जो तेलंगाना में है, पहले ये आंध्रा प्रदा-, आंध्र प्रदेश के नाम से जाना जाता था। 2014 जुलाई में ये बाइफर्केट हो गया है।
बात करी जाए कैरियर की शुरुआत की तो ये क्लब है, बहुत ही पुरानी क्लब है। 2002 से इस क्लब से अपनी शुरुआत करते हैं और ये क्लब एशिया की ओल्डेस्ट क्लब मानी जाती है। क्वेश्चंस ये भी आया है, याद रखिएगा। ये थी सुनील छेत्री की सारी डिटेलिंग। आशा करते हैं चीजें क्लियर हो गई होंगी। उन पर्सनालिटी को देखना आवश्यक हो जाता है जो पर्सनालिटी ये अचीवमेंट रखी है। तो देख सकते हैं ये प्यारी हंसती हुई पर्सनालिटी है, भारत की प्राइड है, शान है, आन है, मान है। तो ये चीजें हैं जो दिखा रही हैं किस प्रकार से अपने आप को आप फिट रख सकते हैं किसी भी चीज में, किसी भी गेम में। तो उम्र डजेंट मैटर, यहाँ पे हर बार की तरह आप आगे बढ़ते हुए निकल सकते हैं। ये सी सारी डिटेलिंग, आशा करते हैं चीजें क्लियर हो गई होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे न्यूज और फैक्ट्स की तरफ, जो लास्ट में आपके सामने मैं दे देता हूं। यहाँ पे देखिए, कांग्रेस ऑन ट्यूसडे अनाउंस किया है कि जो एमवीए है उसके साथ अलायंस करके महाराष्ट्र में इलेक्शन करता हुआ नजर आएगा। तो ये क्या है, महाविकास अघाड़ी, इसके साथ अलायंस गवर्नमेंट बना करके 2024 का लोकसभा इलेक्शंस लड़ने की तैयारी में है। तो ये चीजें इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 415 मिलियन पीपुल यहाँ पे पॉवर्टी से निकलते हुए नजर आए हैं। 15 साल के आंकड़े को अगर हम लेकर के गिने तो 2005-6 से यहाँ पे 19-21 तक इतने सारे लोग यहाँ पे गरीबी रेखा से ऊपर निकल के आए हुए हैं। लेटेस्ट जो अपडेट दिया जा रहा है यहाँ पे global multi dimensional poverty index, ये कौन निकालता है, क्वेश्चंस बनाया हुआ है। तो ये आपको यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जिसे यूएनडीपी कहते हैं, ओफी के साथ, जिसे हम Oxford poverty human development initiative, इसके साथ मिलकर के निकालती है। तो यूएनडीपी और ओफी दोनों मिलकर के निकालती हैं क्या, global multi dimensional poverty index, याद रखिएगा। जिसमें क्या बोली गई है, 25 कंट्री इंडिया के साथ भी इंडिया को जोड़कर यहाँ पे अपने ग्लोबल पावर्टी को आधा करती हुई नजर आई हैं। जिनमें कौन-कौन सी कंट्री हैं, Cambodia, China, Congo, Honduras, India, Indonesia, Morocco, Serbia, Vietnam. ये कंट्री अभी नजर आई हैं जो अपने देश में गरीबी को कम करती हुई नजर आ रही हैं। न्यूज और फैक्ट्स की बात करें तो यहाँ पे Scalp long range cruise missile है जो फ्रांस के द्वारा यूक्रेन को लड़ाई में दिया जा रहा है। तो क्वेश्चन दिया जाएगा स्काल्प कौन सी कंट्री यूक्रेन को दिया, तो आपका आंसर फ्रांस होना चाहिए। नाटो की बात करी जा रही है यहाँ पे, तो नाटो की बात करी जा रही है तो नाटो की बैकग्राउंड जरूर देखा जाएगा, बिल्कुल देखा जाएगा। और यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, तो नाटो की अभी जो रिसेंटली मीटिंग हुई है कहाँ पर, तो लिथुआनिया में।
लिथुआनिया कंट्री है, एक जगह है विलियस। तो विलियस यहाँ पे, वहाँ पे नाटो की समिट हुई है। इस समिट में ये आशा थी कि यूक्रेन को नाटो का मेंबर बना लिया जाए, लेकिन अभी इसको लिस्ट में रखा गया है। कहा गया है आपको जरूर बनाया जाएगा मेंबर, लेकिन सही समय आने पे, टाइम नहीं बताया गया कब बताया जाएगा। जिससे जेलेंस्की, व्लादिमीर जेलेंस्की जो कि यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं, यहाँ पे ये अपना नाराजगी व्यक्त करते हुए नजर आए हैं और इसको एब्सर्ड बोल दिए हैं। तो यहाँ पे देखिए कैसा गेम खेल रहा है ये नाटो और यूएसए कि जिसको ये प्रोटेक्शन दे रहा है उसी को, और जिसके लिए प्रोटेक्शन दे रहा नाटो में मिलाने के लिए, उसी को ही नाटो में मिलाने से और पोस्टपोन करता हुआ नजर आ रहा है। क्या गेम है ये? तो गेम पूरा पावर का है, गेम पूरा ट्रेड का है, गेम पूरा आर्म्स और एम्यूनिशंस के व्यापार का है। यहाँ पे देखिए जब दुनिया लड़ेगी तभी जाकर के ना ये बिकेंगे क्या आर्म्स और एम्यूनिशंस, बड़े-बड़े टैंकर बिकेंगे, बड़े-बड़े क्रूज मिसाइल्स बिकेंगे, बड़े-बड़े हेलीकॉप्टर बिकेंगे, फाइटर जेट बिकेंगे, ये सब बिक ही नहीं रहे हैं। तो जब लड़ाइयाँ होंगी तभी तो कोई कंट्री सचेत होंगी इसको खरीदने के लिए। तो ये चीज़ें हैं। अब इनको खरीदेंगी तो आप पाँच सौ छः सौ करोड़ में थोड़ी खरीद लीजिएगा, तो इसको आपको खरीदने के लिए तीस हजार करोड़, एक लाख करोड़ ऐसे पैसे खर्च करने पड़ेंगे, तब जाकर के चीज़ें ये आती हैं। तो इतना बड़ा ये तो बजट ही हिला देगा। तो यही सब चीज़ें हैं जो यूएसए, रसिया ये कंट्री बेच रही हैं और इनकी जीडीपी बूस्ट कर रही हैं। सऊदी अरेबिया यहाँ पे क्या बातें बोल रहे हैं, तो यहाँ पे टू बिलियन पाकिस्तान के सेंट्रल बैंक में डिपॉजिट करते हुए नजर आ रहे हैं। ये चीजें याद रखिएगा, टू बिलियन सऊदी अरब डिपॉजिट किया। अपने भारत में दिल्ली की बात करी जाए तो यमुना जो का जो वाटर लेवल है दस साल का हाईएस्ट सिटी में यहाँ पे हाई लेवल पे चला, जिसमें सात हजार लोगों को डिस्प्लेस करती हुई नजर आई। तो यमुना बैंक के आसपास यहाँ पे बहुत सारे होमलेस हैं जो यहाँ पे इस तरीके से रह रहे हैं। तो देख सकते हैं यमुना का लेवल किस तरीके से टच करता हुआ नजर आ रहा है। गलती से भी ये ब्रिज टूटा तो जो भी लोअर एरिया के लोग हैं वो तो फ्लैश फ्लड में ही यहाँ पे दह जाएँगे। तो यहाँ पे कितने लोगों की डेथ हो सकती है ये चीजें याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अजरबैजान जो है closes vital road link to break away region of Karabakh. तो कराबाख रीजन को यहाँ पे ब्रेक करने के लिए अपना जो वाइटल लिंक है उसको तोड़ा है। तो अजरबैजान कहाँ है, क्या क्वेश्चंस बन सकता है, वो सब बैकग्राउंड में जाकर के हम देखेंगे। तो आप देख सकते हैं अजरबैजान ये है, ये आपका कैस्पियन सी है। अजरबैजान से अगर क्वेश्चन आ जाए कौन सी कंट्री बाउंड्री टच करती है, तो आपको बता दें रसिया, जॉर्जिया, आर्मेनिया और ईरान ये इंपॉर्टेंट कंट्री हैं जो बॉर्डर टच करती हैं।
इसका अजरबैजान का थोड़ा सा पार्ट यहाँ पे आर्मेनिया के आसपास भी है, ये याद रखिएगा। ये कैस्पियन सी है, यहाँ से क्वेश्चंस बना है कैस्पियन सी की कितनी बाउंड्री है, तो आप देख सकते हैं कैस्पियन सी की कजाकिस्तान, रसिया, यहाँ पे अजरबैजान, ईरान, ये जो कंट्री हैं बाउंड्री टच करती हैं। तो इसका एक फुल फॉर्म है के ए टी आई आर. तो ये कजाकिस्तान, अजरबैजान, ये, ये चीज़ें, और T stand for, T stand for कौन सी कंट्री है, टी, टी से यहाँ पे जल्दू, जल्दी से कमेंट सेक्शंस में इसको बताइए। आई से ईरान और यहाँ से जो रसिया है आर से रसिया। एक कंट्री का नाम मैं छोड़ दिया हूं, एक कंट्री का नाम आप यहाँ पे बता सकते हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट जो निकल के आ रहा है, थाईलैंड के केयर टेकर पीएम जो प्रयुत जी हैं, ये यहाँ पे रिटायरिंग ले रहे हैं। तो ये सपोर्ट किसको कर रहे थे? ये सिर्फ सपोर्ट कर रहे थे आर्मी को। अब यहाँ पे इलेक्शंस होके आई है चीज़ें, तो वो गवर्नमेंट चलाएंगी। अब ये क्विट करते हुए नजर आएंगे ही आएंगे। तो थाईलैंड के जो पहले प्रयुत चैन चाओ थे, ये अब रिटायरमेंट पे आ रहे हैं पॉलिटिक्स से। तो ये थी सारी डिटेलिंग। आशा करते हैं चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, अपने मित्रों के साथ और ग्रुप में शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, साथ ही साथ लाइक का बटन दबा दें। आपको बता दें, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आपको क्या हो सकता है, सारी पीडीएफ आपको Telegram channel पे प्राप्त हो जाएंगी, जाकर के वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching thehindu editorial analysis by puraacademy. जय हिंद, जय भारत।